Hello friends, welcome to my YouTube channel LM Academy. CLIS के स्पेशल lecture में हमने CLIS-014 और CLIS-013 को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप ज़रूर देखें। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। बहुत लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर 011 कंप्लीट कराइए, हम लोग का एग्ज़ाम है। तो आज हम CLIS-011 के ही top 20 multiple choice question को लेके आए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से ज्वाइन कर लें, जिससे आप डेली lecture का pdf अवेल कर सकेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. तो फ्रेंड्स, आज के lecture में हम CLIS-011 के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आज हमारा Lecture-1 है और इसका जो टॉपिक है Libraries an introduction. तो इसके हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला question, what is the full form of ISCO? ISCO का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका जो फुल फॉर्म हो जाएगा international society for knowledge organisation. तो ये हमारे इसको का फुल फॉर्म हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 2, what is the full form of SLA? SLA का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका जो फुल फॉर्म होगा स्टेट लाइब्रेरी अथॉरिटी। मैंने इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फुल फॉर्म के ही क्वेश्चन लिए हैं क्योंकि आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आने वाले हैं, तो उसमें फुल फॉर्म पूछने के ही ज़्यादा चांसेस हैं। तो आप सारे फुल फॉर्म देख के ही जाइएगा एग्ज़ाम में। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 3, the world largest library network is. सबसे बड़ी लाइब्रेरी नेटवर्क कौन सी है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा OCLC। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Full form of OCLC। OCLC का फुल फॉर्म क्या है? तो OCLC का हमारा फुल फॉर्म हो जाएगा ऑनलाइन कंप्यूटर लाइब्रेरी सेंटर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 5, full form of CRIS. CRIS का फुल फॉर्म क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा communication right in the information society. ये हमारा क्रिस का फुल फॉर्म हो जाएगा। तो मैंने पहले ही बोला था कि अब फुल फॉर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसे ज़रूर देखें देखिएगा, एग्जाम में आपके आ सकते हैं। तो फुल फॉर्म को तो आप देख के ही जाइएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
National library of India located in, जो हमारा इंडिया का नेशनल लाइब्रेरी है वो कहाँ लोकेटेड है? तो हमारा जो नेशनल लाइब्रेरी है वो कोलकाता में लोकेटेड है। अब नेशनल लाइब्रेरी होता क्या है? तो a library that collects and preserve all the publication of the country, यानी कि ये जो नेशनल लाइब्रेरी होता है ये सारा जो पब्लिकेशन होता है उसको प्रिजर्व करता है, जो नेशनल हेरिटेज वगैरह होते हैं उसको भी, जो बुक्स वगैरह होती हैं उनकी, उसको प्रिजर्व करता है ये नेशनल लाइब्रेरी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number seven, public library run by which fund. जो पब्लिक लाइब्रेरी होती है कौन से फंड के द्वारा रन की जाती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पब्लिक फंड। पब्लिक फंड के थ्रू ही ये रन किया जाता है पब्लिक लाइब्रेरी। अब पब्लिक लाइब्रेरी क्या होता है? तो library mean to be use for free by all the people, यानी सबके लिए फ्री होता है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। आप हर कोई वहाँ पे जाके एक्सेस कर सकता है, अपना स्टडी कर सकता है, बुक वगैरह भी देख सकता है। तो ये पब्लिक लाइब्रेरी होता है, ये गवर्नमेंट के थ्रू ही इस्टेब्लिश किया जाता है पब्लिक लाइब्रेरी। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number eight, hospital library is which type of library management. जो हॉस्पिटल लाइब्रेरीज होती हैं वो किस टाइप के मैनेजमेंट में आती हैं? तो ये हमारा आती हैं स्पेशल लाइब्रेरी में। तो स्पेशल लाइब्रेरी क्या होता है देख लेते हैं। तो library of research and development institution, industrial and business houses and for the special group of people, यानी कि जो भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन होते हैं, बिजनेस हाउसेस होते हैं, ये स्पेशल ग्रुप ऑफ पीपल के लिए होता है, तो हम उसको स्पेशल लाइब्रेरी बोलते हैं। <clears throat> आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number nine, which library provide document in the electronic form. कौन सी लाइब्रेरी जो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करती है वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में करती है? तो ये हमारा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वर्चुअल लाइब्रेरी। वर्चुअल लाइब्रेरी होता है, इसके डॉक्यूमेंट्स इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होते हैं, वर्चुअली हम इसको एक्सेस करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। Full form of D L S. D L S का फुल फॉर्म क्या है? तो हमारा डी एल एस का फुल फॉर्म हो जाएगा डिजिटल लाइब्रेरी सिस्टम। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number eleven, which library provide life long learning process. कौन सी लाइब्रेरी हमारा life long learning process provide कराती है? तो ये हमारा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पब्लिक लाइब्रेरी। पब्लिक लाइब्रेरी मैंने बताया कि सबके लिए फ्री होता है, कोई भी जाके अपना बुक वगैरह पढ़ सकता है, स्टडी कर सकता है। ये पब्लिक लाइब्रेरी जो होती है गवर्नमेंट के थ्रू ही स्टेब्लिश किया जाते किया जाता है।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number twelve, which library face copyright problem? कौन सी लाइब्रेरी कॉपीराइट प्रॉब्लम को फेस करती है? तो कॉपीराइट क्या होता है एक्चुअली, किसी भी कंटेंट को, जैसे किसी का ओरिजिनल कंटेंट है, किसी ने उसका यूज़ किया, कॉपी कर लिया और अपने थ्रू ही उसको किसी को प्रोवाइड करा रहा है, तो ये कॉपीराइट के थ्रू आता है। तो इस ये जो प्रॉब्लम आती है हमारी डिजिटल लाइब्रेरी में आती है, हम कंटेंट को कॉपी नहीं कर सकते हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम हमारा डिजिटल लाइब्रेरी में होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number thirteen, libraries are fundamentally a, जो लाइब्रेरी है वो मूल रूप से किसके लिए होती है? तो ये होता है, लाइब्रेरी जो होती है सर्विस ओरिएंटेशन इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूशन होता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What does WIPO stand for? तो वीपो जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number fifteen, when did Copyright Act 1957 came into the effect? तो जो कॉपीराइट एक्ट है 1957 ये हम प्रभावी रूप से कब आया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जनवरी 1958। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number sixteen, full form of I C O L C. तो आई सी ओ एल सी का फुल फॉर्म क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा international coalition of library consortia. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number seventeen, which is the oldest library? कौन सा ओल्डेस्ट लाइब्रेरी है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एशियाटिक सोसाइटी लाइब्रेरी मुंबई, ये हमारी सबसे ओल्डेस्ट लाइब्रेरी है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number eighteen, national libraries came to be establish for. तो मैंने बताया था नेशनल लाइब्रेरी क्या होता है, तो जो होता है preserving national heritage and culture, जो भी हमारा जो पब्लिकेशन होता है कंट्री को, कंट्री का, तो उसको प्रिजर्व करता है पब्लिकेशन को, ये नेशनल लाइब्रेरी का ही काम होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा preserving national heritage and culture. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number nineteen, full form of C S L. C S L का फुल फॉर्म क्या है? तो सी एस एल का फुल फॉर्म हमारा हो जाएगा सेंट्रल सेक्रेटरिएट लाइब्रेरी। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है question number twenty, C S L founded in which year? ये सी एस एल कौन से ईयर में फाउंडेड किया गया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1891।
तो फ्रेंड्स, आज का लेक्चर हमारा यहीं तक था। हमने top 20 multiple choice question को डिस्कस कर लिया है। आज ही मैं एक और लेक्चर को अपलोड कर दूंगा, आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपका कल एग्ज़ाम है तो मैं आज दो लेक्चर अपलोड करूंगा। आप इसके जो फुल फॉर्म है आप उसे ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है फुल फॉर्म, क्योंकि एमसीक्यू में फुल फॉर्म पूछने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अभी नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।